हेलो दोस्तों, डेली हेल टिप्स में आपका स्वागत करती हूँ अगर आपके लिए वीडियो हेल्पुल है तो आप इस वीडियो को लाइक और शेर करें फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ फ्रेंड्स का थंडा पानी पीनी के नुकसान चीहां फ्रेंड्स, गर्मी का मौसम आ चुका है और फ्रेंड्स, इस वक्त आपको तो इच्छा हो रही होगी की क्यों ना अच्छा सा थंडा पानी यानि की कूल वाटर मिल जाए और आपकी प्यास भी बुच जाए ची हाँ फ्रेंड्स गर्मी के दिनों में थंडा पानी बहुती ज़्यादर ज़रूरी हो जाता है बिना थंडा पानी पिये पूरी दहाँ से प्यास नहीं बुचती है विशे फ्रेंड्स कई लोग फ्रिश का थंडा पानी लगातार पीते रहते हैं इस में से जियादतर लोग अच्छी दरहा से जानते हैं कि पानी पीनी से हमारे शरी को क्या फाइदा होता है विशी शुरूप से फ्रेंट्स जियादतर गर्मी में और साथी एक्सेसिफ फिजिकल एक्टिविटी करने के गौरान धंडा पानी पीनी के बहुत से फाइदे होते हैं जियादतर लोग फ्रेंड्स गर्मी के दिनों में यानि की बहार धूप में आने के फॉरान बाद प्यास लगने के वज़ा से साधे पानी में बर्फ यानि की आइस का तुकड़ा डाल कर शिडी के टेंपरेचर को नॉर्मल बनाये रखने के लिए थंडा पानी यानि की आइस फे आइस कोल वाटर पीनी से कौन से नुकसान होते हैं और इसकी वज़ा से हमें कौन सी प्रॉब्लम्स को फेस करना पर सकता है उस्तों सब्सक्राइब करें टेली ही टिप्स को ये बिलकुल फ्री है और साथी बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि आप देख सके हमारा वीडियो सबसे पहले सबसे पहला प्रॉब्लम है फ्रेंद्स इन-डाइडैशन की प्रॉब्लम छी हैं बॉड़ी के नॉर्मल टेंपरीचर पर ढइडैशन ठीक रहता है लेकिन थंडा पानिया फे आइस कोल वॉटर पीनी से हमें कब्सकी प्रॉब्लम यानकि कौन और फ्रेंड इससे आपके डाइजेशन प्रॉसेस बहुते ज्यादा धीमी हो जाती हैं जोसके वजह से आपको खटी डखार रहाती हैं कॉस्टीपेशन की प्रॉब्लम और साथी ग्यास यानिकी आसिडिती की शिकायत भी हो सकती हैं इसलिए फ्रेंड्स आप कोशिश करेंगी जब भी आपको बहुत ज्यादा प्यास लगे तो ऐसे में आप ज्यादा थंड़ा पानी ना पिए बल्के फ्रेंड्स आप मटके का पानी पीच सकते हैं नेक्स्ट है हार्ट प्रॉब्लम्स यान की दिल के लिए है नुकसान दायर चीहां गर्मी में थंड़ा पानी यदि आप पीते हैं तो आपकी बलड नर्फ सीकूर जाती हैं जिसके वज़ास से आपके हार्ट को बलड पंप करने के लिए अधिक मेहनत करने पड़ेगी और हार्ट पर ज्यादा जोर पढ़ने से आपकी हार्ट भी धीमी यान की स्लो होने लगती हैं और दिल की धरकन धीरे होने से आपको कुछ भी हो सकता है जोसे कि फ्रेंड्स हार्ट अटायक भी हो सकता है चीहां हार्ट अटायक आने से आपकी जान भी जा सकती हैं इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि फ्रिज का थंडा पानी ना पिए नेक्स्ट रे फ्रेंड्स वजन बढ़ना यानकी वेट गेन की प्राब्लम होना ची हां मुटापे से हर कोई परिशान होते हैं लेकिन अगर वो लोग चोकि फ्रिज का पानी पी रहे हैं तो मुटापे से और भी स चुटकारा नहीं पा सकते हैं इसलिए फ्रेंड्स आपको शिश करेंगी जब या फ्रिज का पानी पिए तो ऐसे में आप इसे कम से कमी पिए फ्रेंड्स आपको हो सकती है सर्द गर्म की समस्तिया और सत्य आपको हो सकता है गला खराब ची हां फ्रेंड्स गर्मी में बाहर का टेंपरेचर ज्यादा होता है और ऐसे में यदि आप घर पर जाकर थंड़ा पानी पी लेते हैं तो आपके सीने पर कफ जम जाती है जिसके कारण आपको सर्थ और सती गर्म की प्रॉब्लम हो सकती है इसके लावा फ्रेंट्स फ्रिज्ट को पानी पीने से आपका गला खरा होने के समावना भी अधिक होती है जिया रोजाना अगर आप इस आदत को जादी रखेंगे तो ऐसे में आपको टॉंजल की प्रॉब्लम फेफड़े और साथी पाच्छन तंत्रे से रिलेटे डोग आपको आसानी से घेर लेंगे इसलिए फ्रेंट्स फ्रिज्ट की बज़ हम थंडा पानी पी लेते हैं तो ऐसे हमारे शरी के एनरजी पानी के टेंपरेचर को कंट्रोल करने में वेस्ट होने लगती हैं और इसका सबसे जियादा असर हमारे डाइजिशन पर पड़ता है जिसके वज़ाव से फ्रेंट्स हमारे बॉडी में न्यूट्रेंट्स सही से एब्सराब नहीं हो पाते हैं और हमें न्यूट्रेंट्स की कमी हो चाती है इसलिए आप कोशिश करें के आप जियादा थंडा पानी ना पिए नेक्स्ट ए फ्रेंट्स सिर्दर्द की प्रॉब्लम छी हां थंडा पानी पीनी से आपके बॉडी का टेंपरेचर अचानक अच्छे रहते हैं और फ्रेंट्स छोटे मुटे वाइरस हमारे उपर असर नहीं डाल पाते हैं लेकित फ्रेंट्स जोब आप थंडा पानी पीते हैं तो ऐसे में बॉडी टेंपरेचर को कम कर देता है और इससे हमारी इम्यून सिस्टम खराब होता है और साती बीमाया होन फ्रेंट्स को थंडा पानी एनरजी को कम करता है और आप लेज़ी फील करते हैं उसलिए फ्रेंट्स जोब भी आप धूप में सफर करके घर वापस आते हैं तो ऐसे में आप तुरण थंडा पानी ना पिएं बलकि आप मटके का पानी पिएं नेक्स पॉला साइड एफेक्ट्स है फ्रेंट्स आपके नसों को सिकुडा देता है फ्रेज का पानी चीहां दोस्तों अगर आप भी फ्रेज के पानी का सेवन कर रहे हैं तो ऐसे में आप समझ जाएं कि आपके नसों में एक दुरुष प्रभाव आने वाला है क्योंकि फ् फॉला से प्राब्लम को फेज करना परता है इसलिए आप कुशचिश करें कि आप बहुत सिएदा थंडा पानी ना पिए नेक्स फिल ला नुफसान है फ्रेंट्स पेट का दर्ड शीहां पेट का दर्ड बहुत यस्यदा भयानक होता है इसे किसी काम को करने की चान नहीं जाती है और अगर आप फ्रिज का पानी पी रहे हैं तो ऐसे में पहले से ही साथान हो जाईए क्योंकि फ्रिज का पानी पीने से पेट खराब हो जाता है फ्रिज का पानी बहुत थंडा होता है यसलिए अगर आपको पेट के दर से बचना है तो फ्रिज का पानी का सेवन काम करने लगता है और आपको ब्लर प्रेशर की समस्या हो सकती है इसलिए आप बहुत ज्यादा थंडा पानी ना पिए सबसे लास्ट वार साड एफेक्ट से फ्रेंड्स योन समस्या है चीहां फ्रेश का पानी ज्यादा दिन तक उपयोग भी लेनी से आपको कहीं सारी योन समद्री प्रॉब्लम्स हो सकती है खास करके फ्रेंड्स इससे समय न्यान की वीडियो को भारी माता में खश्यती पहुँ झाले प्रॉब्लम्स